हेलो क्लास, आज हम अपना टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, दैट इज़ ये मॉडर्न हिस्ट्री का टॉपिक है Anglo French Wars. बेसिकली ये हमारे Carnatic War भी कहलाते हैं और ये हमारा Anglo French War की कंप्लीट सीरीज़ है। इसमें हम फर्स्ट वॉर, सेकंड वॉर और थर्ड वॉर कंप्लीटली डिस्कस करेंगे, ए टू जेड एक एक चीज़ related to competitive exams, NTSE। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो, सबसे पहली बात इसमें ये आ रही है कि फर्स्ट Anglo French War, तो हमें अगर सबसे पहले ये देखना है कि इसको हम एक और नाम से जानते हैं, दैट इज Carnatic War. तो बेसिकली ये कार्नेटिक क्या है, कार्नेटिक अजीब सा नाम लग रहा होगा सबको। तो कार्नेटिक रीजन ये वाला रीजन है, आप Tamil Nadu, south Karnataka, Kerala and southern Andhra Pradesh, ये वाला रीजन आपका एक्सट्रीम साउथ का, ये आपका कहलाता है कार्नेटिक रीजन। ये लड़ाई बेसिकली यहीं पे हो रही थी। तो सबसे इंपॉर्टेंट सबसे पहले कार्नेटिक रीजन हो गया। उसके बाद ये लड़ाई किस किस के बीच में, ब्रिटिश एंड फ्रेंच के बीच में। हमें हमेशा याद रखना है कि अगर कोई भी लड़ाई हो रही है, एंग्लो जहां लगा है, एंग्लो का मतलब होता है ब्रिटिशर, और ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है 1746 से 48, 1746 से 48, किस किस के बीच में, British and French. Carnatic region, Tamil Nadu, south Karnataka, Kerala and southern Andhra Pradesh, ये पूरा आपका कार्नेटिक रीजन है। अब थोड़ा आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कौन-कौन लोग थे इसमें। मैंने समरी बना ली है पहले। तो सबसे पहले थे Nawab of Carnatic, that is Anwar Uddin, ये हमारे नवाब थे कार्नेटिक के। ब्रिटिश की तरफ से थे मेजर लॉरेंस, इनकी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है इसमें। फ्रेंच गवर्नर जनरल थे ड्यूप्लेक्स, और मॉरिशस के फ्रेंच गवर्नर जनरल थे ला बॉर्डनिस। कार्नेटिक की कैपिटल थी आरकॉट। हमें इतना याद रखना है। तो इसमें अब इंपॉर्टेंट क्या-क्या हमें याद रखना है, वो है Nawab of Carnatic, that is Anwar Uddin, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे तक चलेगा सीरीज में। अनवर उद्दीन। उसके बाद फ्रेंच गवर्नर जनरल का नाम याद रखना है, that is Dupleix. Governor general of Mauritius, ये देखो ग-, जो ड्यूप्लेक्स थे ना, ये इंडिया में फ्रेंच के गवर्नर जनरल थे, और मॉरिशस में कौन था, वो थे ला बॉर्डनिस। तो ये दोनों जो है ना, ये फ्रेंच के ही गवर्नर जनरल हैं। ये इंडिया में है ड्यूप्लेक्स और ला बॉर्डनिस कहाँ पे, मॉरिशस में है। अब आगे बढ़ते हैं और आते हैं सबसे important, that is capital of Carnatic, that is Arcot. ये क्लियर हुआ। अब हम आगे की तरफ चलते हैं। देखिए ये जो रीजन आपको दिखाई दे रहा है ना पूरा, ये आपका पूरा क्या है, ये आपका है पूरा कार्नेटिक रीजन। ये देखो extreme south, this is Carnatic region. यहां तक आई होप क्लियर हुआ होगा आपको।
लड़ाई क्यों हुई थी, ऐसा क्या हुआ था कि लड़ाई स्टार्ट हो गई थी? तो कोर्स ऑफ द वॉर में हम देखेंगे कि फ्रांस एंड ब्रिटेन, देखो लड़ाई स्टार्ट हुई है यूरोप में, समझना इस चीज को, लड़ाई स्टार्ट हुई है यूरोप में। कब हुई है लड़ाई स्टार्ट? 1740 में। क्यों हुई है? Due to some Austrian war of succession. Austria में, अ, जो थ्रोन था, राजा मारा जाता है, तो उस समय, उस समय राजा कौन बनेगा, इस चीज को लेके वहाँ पे लड़ाई हो रही थी यूरोप में। लेकिन फ्रांस और ब्रिटेन इंडिया में भी थे, तो जब वहाँ लड़ाई हो रही थी तो 1746 तक इंडिया में भी लड़ाई स्टार्ट हो गई। किस किस के बीच में? फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में। ये वॉर क्यों स्टार्ट हुआ? क्योंकि ब्रिटिश की फ्लीट कैसे स्टार्ट हुआ, क्यों तो हमें पता चल गया, क्योंकि भाई ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन था, यूरोप में हुआ था। जब यूरोप में आग लगी, धुआँ इंडिया तक आया। The war began with the British fleet arrived on the Coromandel coast, capturing the French ships. Coromandel coast कौन सी कोस्ट है हमारी? तमिलनाडु वाली कोस्ट। अब देखो वॉर क्यों स्टार्ट हुआ, जैसे ही ब्रिटिशर्स की फ्लीट कोरोमंडल कोस्ट पे आई और उन्होंने फ्रेंच की शिप्स पे कब्जा कर लिया एकदम से। अब जो फ्रेंच का गवर्नर जनरल था वो बहुत घबरा गया, उसका नाम था ड्यूप्लेक्स। ड्यूप्लेक्स ने अनवरुद्दीन को बोला, अनवरुद्दीन कौन था? नवाब था, कि भैया मेरी मदद करो। पर अनवरुद्दीन ने सीधे मना कर दिया, रिफ्यूज कर दिया कि मैं आपकी कोई मदद नहीं करूँगा। तब ड्यूप्लेक्स ने मॉरिस किसे बोला? ला बॉल्डोनिस को। मैंने पहले ही बताया ला बॉल्डोनिस कौन था? फ्रेंच का ही गवर्नर जनरल था। कहाँ पे? मॉरिशस में। तो अब देखो क्या हुआ, French defeated the Britishers, French वालों ने ब्रिटिशर्स को हरा दिया और मद्रास पे अपना कैप्चर कर लिया। ये स्टार्टिंग हो रही है जस्ट वॉर की कि ये ऐसा हुआ कि सबसे पहले ड्यूप्लेक्स ने अनवरुद्दीन से मदद मांगी, अनवरुद्दीन ने उसकी मदद नहीं करी। तब ड्यूप्लेक्स ने बैकअप फोर्सेस मंगाई, कहाँ से? ला बॉल्डोनिस, मॉरिशस से। वहाँ भी फ्रेंच की कंपनी थी और फ्रेंच ने किसे हरा दिया? ब्रिटिशर्स को, और मद्रास पे अपना कब्जा कर लिया। ये क्लियर हुआ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अब क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स ने दोबारा से अटैक किया पौंडीचेरी पे और बहुत लॉस हुआ क्योंकि ब्रिटिशर्स हार रहे थे। उन्होंने सोचा फिर से हम अटैक करते हैं और भैया वो फिर हार गए और उन्होंने अब नवाब से मदद ली। नवाब कौन था? अनवरुद्दीन। उससे मदद ली कि भाई हमारी मदद करो और ये फ्रेंच वालों को भगाओ यहाँ से। नवाब ने सीधे फ्रेंच वालों को बोला भैया जो मद्रास आपने कैप्चर किया था ना, अभी मैंने बताया था आपको कि देखो यहाँ पे फ्रांस ने ब्रिटिशर्स को हरा दिया था और मद्रास कैप्चर कर लिया था, तो नवाब ने बोला ये मद्रास वापस कर दो ब्रिटिशर्स को।
तो ड्यूप्लेक्स ने चुपचाप नवाब को ये बोला कि मद्रास बाद में दे देंगे, अभी नहीं दे रहे। Madras would be handed him at later stage, मैं आपको ही दे दूंगा, अभी नहीं दे रहा हूं। लेकिन वो नहीं माने, नवाब और ब्रिटिशर्स एक तरफ थे, वो माने ही नहीं। तो to recapture Madras from French, Anwaruddin sent troops to Fort Saint George. अब क्या हुआ, अनवरुद्दीन ने अपनी ट्रूप्स भेज दी, अनवरुद्दीन ने अपनी ट्रूप्स भेज दी कहाँ पे, फोर्ट सेंट जॉर्ज। बट नवाब हार गए बाई फ्रेंच इन माइलापोर। यहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने सोचा कि यार अनवरुद्दीन ने कि मैं अपनी फोर्सेस भेज देता हूँ, लेकिन वो फ्रेंच इस समय इतने पावर में थे, उन्होंने ब्रिटिशर्स को भी हरा दिया, नवाब को भी हरा दिया। और नवाब को कहाँ हराया, माइलापोर में। इंपॉर्टेंट नहीं है ज़्यादा, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब भैया एक ट्रीटी साइन हो गई यूरोप में, उस ट्रीटी का नाम था treaty of Aix la Chapelle. Treaty of Aix la Chapelle was signed in Europe in 1748। अब भैया ट्रीटी साइन हो गई, ट्रीटी का मतलब क्या होगा, यूरोप में समझौता हो गया कि अब इसमें कुछ भी आगे नहीं होगा। जब यूरोप में समझौता हो गया, according to this treaty Madras was restored to Britishers. Madras किसे मिल गया, वापिस किसको हो गया, ब्रिटिशर्स को मद्रास वापिस मिल गया। जो मद्रास किसके पास था, फ्रेंच के पास। ये समझ में आया। This is first Carnatic war. ये फर्स्ट Carnatic War में क्या-क्या चीजें हुई थी, ठीक है। अब हमारा आ रहा है second Carnatic war, Anglo French war, second Carnatic war. Again important year 1749 से 1754, बहुत इंपॉर्टेंट। उसका क्या था, 1746 से 48, इसका तुरंत एक साल बाद से 1749 से 54। अब भैया क्या हुआ 1748 में, ये कहानी थोड़ी लंबी है, बहुत आराम से समझना है। <clears throat> 1748 में क्या होता है कि जो निजाम होते हैं हैदराबाद के, आसफ जहां निजाम उल मुल्क, आसफ जहां निजाम उल मुल्क, इन 1748 निजाम ऑफ हैदराबाद आसफ जहां निजाम उल मुल्क ये चल बसे। अब वहां पे एक सिविल वॉर होता है कि अब राजा कौन बनेगा, अब निजाम हैदराबाद तक कौन बनेगा। इसी सिविल वॉर ऑफ सक्सेशन को बोलते हैं हम Carnatic War सेकंड। यही हमारा सेकंड Carnatic War है। अब ये लड़ाई किस किस के बीच में स्टार्ट हुई, मुजफ्फर जंग और नासिर जंग। अब मुजफ्फर जंग कौन थे और नासिर जंग कौन थे? मुजफ्फर जंग जो था ना, वो ग्रैंड सन था निजामुल मुल्क, उसकी बेटी से, मतलब उसकी बेटी का बेटा। और नासिर जंग कौन था, उसका निजामुल मुल्क का बेटा था। अब यहाँ ये समझ नहीं आ रहा था कि किसे बनाया जाए नवाब ऑफ, सॉरी निजाम ऑफ हैदराबाद। तो इस चीज को लेकर लड़ाई स्टार्ट हो गई कि मुजफ्फर जंग बनेंगे, नासिर जंग बनेंगे, क्योंकि ब्रिटिश और फ्रेंच अलग अलग दोनों को सपोर्ट कर रहे थे। ब्रिटिशर से कहना था कि इसे बनाएंगे, फ्रेंच का कहना था कि इसे बनाएंगे। अभी हम वो आगे देखते हैं। अब देखिए Muzaffar Jung went to seek Marathas. अब भैया क्या हुआ, बहुत ध्यान से सुनिएगा कि मुजफ्फर जंग को लग रहा था कि वो बन नहीं पाएगा, तो मुजफ्फर जंग ने सोचा कि मैं मराठाओं की मदद लेता हूँ। अब मराठाओं के पास जब वो गया तो वहाँ वो चंदा साहिब से मिला। चंदा साहिब कौन थे? दोस्त अली। दोस्त अली एक कर्नाटका का रूलर है, उसके बेटे थे। चंदा साहिब उस समय जेल में भी थे। तो चंदा साहिब को छुड़ाया किसने? ड्यूप्लेक्स ने। अब देखो क्या हुआ, मुजफ्फर जंग, चंदा साहिब एंड ड्यूप्लेक्स एक तरफ हो गए। आप देखो मुजफ्फर जंग, चंदा साहिब और ड्यूप्लेक्स एक तरफ हो गए। इनका एक ही कॉमन कॉज था। क्या कॉमन कॉज था? जैसे भाई कि फ्रेंच क्या चाहते ब्रिटिशर्स चले जाएं, और वो क्या चाहता था मुझे गद्दी मिल जाए, तो सब एक ही साथ थे ये। अब भैया उसके बाद इंपॉर्टेंट एक बैटल होती है, that is battle of Ambur. इस बैटल में क्या होता है, Anwaruddin defeated and killed. Anwaruddin इस बैटल में मारे जाते हैं। कौन कौन मारता है? यही लोग मारते हैं ऊपर वाले, ये यही लोग मारते हैं, मुजफ्फर जंग, फ्रेंच एंड चंदा साहिब। फ्रेंच से कौन है? ड्यूप्लेक्स। तो बैटल ऑफ अंबूर में ये तीनों कौन मारा गया? अनवर उद्दीन मारा गया। अनवर उद्दीन मर चुका है जो नवाब था कार्नेटिक का। अब एक कहानी और खड़ी हो गई कि कार्नेटिक का नवाब किसे बनाए। अभी तक तो ये बात चल रही थी कि भाई निजाम ऑफ हैदराबाद कौन बनेगा, अब कहानी ये आ गई कि अब कार्नेटिक का नवाब कौन बनेगा। तो अनवर उद्दीन को ब्रिटिश सपोर्ट करते थे। Anwaruddin supported by Britishers was killed by French army, जैसा अभी हमने ऊपर देखा। अब ब्रिटिशर्स ने बोला कि हम उसके बेटे मोहम्मद अली खान वजाला को कार्नेटिक का नवाब बनाएंगे। फिर कहानी खराब हो गई, फ्रेंच तो चाहते ही नहीं थे, फ्रेंच को बनाना ही नहीं था। फ्रेंच बोले हम तो चंदा साहिब को बनाएंगे, उसने कहा ना हम मोहम्मद अली खान वजाला को बनाएंगे। अब देखिए, अब देखो यहाँ पे ये आता है कि हमारे दो ग्रुप बन जाते हैं। एक minute, the French wanted to reduce the growing influence of British in so they support Chanda Sahib. Britishers, अब देखो French wanted to reduce the growing influence of British. अब फ्रेंच के सपोर्ट करना है चंदा साहिब को as the right Nawab of Carnatic. Dupleix obtained the release of Chanda Sahib in capturing throne of Karnataka. ये मैंने पहले बताया था कि चंदा साहिब जेल में थे तो ड्यूप्लेक्स ने उसे छुड़वाया था। अब देखो आगे चलते हैं देखते हैं, दो ग्रुप बन गए भैया। फ्रेंच वाले किसे सपोर्ट कर रहे थे? मुजफ्फर जंग, हम पहले देख चुके हैं, और चंदा साहिब को। ब्रिटिश किसे सपोर्ट कर रही थी? नासिर जंग और मोहम्मद अली खान वजाला को। ये बहुत कंफ्यूजन था कि अब किसे नवाब बनाया जाएगा। तो फ्रेंच फिर से देख लो, इंपॉर्टेंट है ये सब, कि फ्रेंच के सपोर्ट कर रही थी मुजफ्फर जंग को, किसके लिए? हैदराबाद थ्रोन के लिए, और चंदा साहिब को नवाब ऑफ कार्नेटिक के लिए। ब्रिटिश सपोर्ट कर रहे थे नासिर जंग को हैदराबाद थ्रोन के लिए, और मोहम्मद अली खान वजाला को नवाब ऑफ कार्नेटिक के लिए। अब मोहम्मद अली खान वजाला कौन है? ये अनवर उद्दीन का बेटा है।
यहाँ तक समझ में आया सबको? अब देखो, after Anwaruddin death his son Mohammad Ali Khan Wajala ये भाग गया। मोहम्मद अली खान वजाला भाई साहब ट्रिची भाग गए और चंदा साहेब मजे में नवाब बन गए। चंदा साहेब को कुछ करना भी नहीं पड़ा और बेचारे जो ब्रिटिशर्स कह रहे थे हम इसे बनाएंगे, ये तो भाग गया। कौन भाग गया? वजाला भाग गया। तो ऑब्वियस सी बात है चंदा साहेब नवाब बन गए कार्नेटिक के। ठीक है, देखो Chanda Sahib was proclaimed as Nawab of Carnatic. French की फोर्सेस ने नासिर जंग को भी मार दिया, तो भैया नासिर जंग भी मर गए और आपके सामने मोहम्मद अली खान वजाला भाग गए। यहां तक समझ में आया? जब नासिर जंग मर गया तो अब कौन बन गया? मुजफ्फर जंग निजाम बन गया हैदराबाद का। तो भैया देखो मजे आ गए फ्रेंच के, मुजफ्फर जंग भी बन गया निजाम ऑफ हैदराबाद और चंदा साहिब भी बन गए नवाब ऑफ कार्नेटिक। चंदा साहिब कैसे बना? क्योंकि वजाला ट्रिची भाग गया। और मुजफ्फर जंग कैसे बना? क्योंकि फ्रेंच वालों ने नासिर जंग को मार दिया। तो यहां अभी आपको यह लग रहा है कि टोटली फ्रेंच जीत गई, लग रहा है ना एकदम से पूरा फ्रेंच के हाथ में आ गया सब कुछ, ब्रिटिशर्स बेचारे खाली रह गए। पर ऐसा नहीं होता है, जो चीज़ दिख रही होती है वो सही नहीं होती है। देखो अब चलते हैं आगे की तरफ और देखते हैं। मुजफ्फर जंग भी कुछ समय के बाद मारा गया। जो मुजफ्फर जंग आपने भी देखा ना पीछे पीछे कि वो भाई मुजफ्फर जंग निजाम बन गया हैदराबाद का, वो भी मारा गया। तब फ्रेंच ने किसे बनाया? सलाबत जंग को। सलाबत जंग को क्या बनाया? निजाम ऑफ हैदराबाद। सलाबत जंग एक और बेटा था किसका? निजामुल मुल्क का, उसे बनाया क्या? निजाम ऑफ हैदराबाद। अब देखो ट्रिची में कौन है? ट्रिची में कौन है? मोहम्मद अली खान वजाला। और ट्रिची किसके कंट्रोल में आ रही है? चंदा साहिब के। दोनों अपोजिट हैं क्योंकि चंदा साहिब और फ्रेंच एक तरफ हैं। बस उस ट्रिची के फोर्ट में कौन रहता है बेचारा? मोहम्मद अली खान वजाला, वो उस ट्रिची के फोर्ट में रहता है। इतनी दिन में क्या हुआ कि रॉबर्ट क्लाइव का एंट्री होती है। रॉबर्ट क्लाइव ने आरकॉट पे अटैक किया और रॉबर्ट क्लाइव या ब्रिटिशर्स हमेशा से मोहम्मद अली खान वजाला को ही फेवर करते थे। इसी को हम बोलते हैं सीज ऑफ आरकोट, जिसमें ब्रिटिशर्स जीत जाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है finally, after this many battles were fought और चंदा साहिब भी मारे गए। तो आपने देखा चंदा साहिब भी मारे गए, मुजफ्फर जंग भी मारे गए। और अगर हमने पीछे देखा हो तो यहाँ पे देखो मुजफ्फर जंग भी मारे गए, चंदा साहिब भी मारे गए, नासिर जंग भी मारे गए, ये तीनों मारे गए। ठीक है, नासिर जंग को किसने मारा? फ्रेंच ने मारा। मुजफ्फर जंग एक बैटल में मर गए, चंदा साहिब को सीज ऑफ ऑरकोट में मारे गए। अब कौन बचा? बस ये बचा मोहम्मद अली खान वजाला। तो हमने देखा Mohammad Ali Khan Wajala installed as the Nawab of Carnatic. तो कौन बन गया अब नवाब ऑफ कार्नेटिक? क्या लग रहा है देख के?
ये बन गए आपके मोहम्मद अली खान वजाला। तो हमने क्या देखा कि यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो मोहम्मद अली खान वजाला क्या बन गए? नवाब ऑफ कार्नेटिक। और निज़ाम ऑफ हैदराबाद कौन बना? निज़ाम ऑफ हैदराबाद बने आपके सलाबत जंग। निज़ाम ऑफ हैदराबाद कौन बने? सलाबत जंग। ये हमें याद रखना है। इसमें जो ट्रीटी साइन हुई उसका नाम था treaty of Pondicherry. Treaty of Pondicherry इसमें साइन होती है। Robert Clive was called back to France and replace by Goodhue. ये रॉबर्ट क्लाइव नहीं है, ये यहाँ गलती से आ गया है, ये यहाँ पे ड्यूप्लेक्स आएगा। ड्यूप्लेक्स को फ्रांस वापस बुलाया था। This is not Robert Clive, this is Dupleix. ये बाई मिस्टेक प्रिंट हो गया है, इसमें आ गया गलती से। यहाँ पे ड्यूप्लेक्स को वापस बुला लिया था फ्रांस, और उसे किसने रिप्लेस किया था? गोडियो ने। गोडियो ने ट्रीटी साइन करी थी फाइनली, जिस ट्रीटी को हम क्या बोलते हैं? Treaty of Pondicherry. Treaty of Pondicherry, ये इंपॉर्टेंट है, तो याद रखेंगे। यहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव नहीं है, यहाँ रॉबर्ट क्लाइव नहीं, यहाँ क्या है? ड्यूप्लेक्स। ड्यूप्लेक्स का इसलिए याद रखते हैं क्योंकि ड्यूप्लेक्स सेकंड Carnatic War में वापस चला गया था। कहाँ पे? फ्रांस वापस चला गया था। ठीक है, अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब भैया ये आ रहा है तीसरा Carnatic War, Anglo French war में थर्ड Carnatic War. इसका टेन्योर याद रखेंगे सबसे पहले। देखो टेन्योर सबके याद रखने हैं, चाहे फर्स्ट हो, चाहे सेकंड हो, चाहे थर्ड हो। इसका टेन्योर है 1756 से 63। ये हुआ ब्रिटिश वर्सेस फ्रेंच के बीच में, हमें पता है। फ्रेंच के गवर्नर थे उस समय कॉम्ट डी लेली और ब्रिटिश के गवर्नर थे सर आयर कूटे। इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट होगा। इसमें दो बैटल होती हैं, ये हमें याद रखनी है। मैं जस्ट आपको ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूँ पहले मैं। बैटल ऑफ वंडीवॉश, इसका ईयर मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है भाई। ट्रीटी ऑफ पेरिस 1763, इसमें जो ट्रीटी हुई उसका नाम है ट्रीटी ऑफ पेरिस। तो हमने पहले वाले की ट्रीटी और सेकंड वाले की ट्रीटी कौन-कौन सी याद रखने हैं ये सब। अब देखो इसमें क्या होता है, इसमें अलग कहानी होती है। ऐसा होता है कि seven year war, seven year war होता है कहां पे? यूरोप में होता है। सेवन ईयर वॉर होता है यूरोप के अंदर। वहां दो ग्रुप बन जाते हैं, एक तरफ देखो आपको दिख रहा है फ्रांस, एक तरफ दिख रहा है आपको ब्रिटेन। दोनों अलग-अलग हैं। यूरोप में दोनों अलग-अलग हैं तो इंडिया में भी दोनों अलग-अलग होंगे। यहाँ क्या होता है कि सिलेसिया एक जगह होती है, उस पर प्रशिया कब्जा कर लेता है और प्रशिया को ब्रिटेन सपोर्ट करता है और सिलेसिया को फ्रांस सपोर्ट करता है। बस इसी वजह से लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। ध्यान रखना है, देखो मैंने दो ग्रुप बनाए हैं, फ्रांस अलग है, ब्रिटेन अलग है। ठीक है, क्लियर हुआ ये। इसका मेजर रीजन क्या है? Seven year war broke out in Europe. ठीक, अब देखो यहाँ क्या हुआ इंडिया के अंदर, अगर आपको इसका टेन्योर याद हो तो मैंने इसका टेन्योर आपको लिखवाया 1756 से 63। अब देखो इंडिया में क्या होता है, ब्रिटिश अटैक्ड चंदरनगर। ब्रिटिशर्स यहाँ पे क्या करते हैं, जैसे कि वहाँ पे लड़ाई हो रही थी तो ब्रिटिशर्स यहाँ क्या करते हैं, वो चंदरनगर पे अटैक करते हैं। चंदरनगर हमें बहुत पहले से पता है, मैंने पुरानी वीडियोस में भी अपलोड किया है, बैटल ऑफ प्लासी में, बैटल ऑफ बक्सर में, बंगाल की वीडियोस में, उसमें आप देखिएगा तो उसमें चंदरनगर का इंसिडेंट है कि चंदरनगर में क्या-क्या हुआ था। चंदरनगर में हमारी फ्रेंच की टेरिटरी थी बहुत बड़ी, और तब फ्रेंच ने अपॉइंट किया कॉम्ट डी लेली को एज द गवर्नर। जब ब्रिटिशर्स ने अटैक किया चंदरनगर पे, तब फ्रेंच ने अपॉइंट किया Comte de Lally as the governor in India. ठीक है, ये याद रहेगा। और 1757 में हमें सबको पता होना चाहिए भैया, बैटल ऑफ प्लासी हुई थी। ठीक है, बैटल ऑफ प्लासी हुई थी 1757 में, और फ्रेंच ने किसे अपॉइंट कर लिया है, Comte de Lally as governor. ठीक है, अब 1758 में देखो क्या हुआ, 1759 में देखें क्या होगा, 1760 में क्या देखेंगे, 1761 में, 1763 में। जस्ट वीडियो आपकी कंप्लीट सीक्वेंस में। कॉम्ट डी लेली जैसे ही आए उन्होंने फोर्ट सेंट डेविड पे अटैक कर दिया और जीत गए, मजे में, कोई दिक्कत नहीं है। कॉम्ट डी लेली ने दोबारा से फोर्ट सेंट जॉर्ज पे अटैक किया, लेकिन हार गए। क्यों इस समय क्यों हार गए? क्योंकि ब्रिटिशर्स ने फोर्ट विलियम से, क्योंकि ब्रिटिशर्स उस समय कहाँ बिजी थे, बंगाल में बिजी थे। तुम्हें याद होगा अगर सभी को, तो बैटल ऑफ प्लासी और बक्सर के बीच की टाइमलाइन है ये। Battle of Plassey and Buxar के बीच की टाइमलाइन है Fort Saint David and Fort Saint George. तो पहले तो ये जीत गए कॉम्ट डी लेली, दोबारा में हार गए क्योंकि यहाँ से ब्रिटिशर्स ने बंगाल से अपनी फोर्सेस भेज दी थी। बंगाल में कहाँ से? फोर्ट विलियम, अगर याद होगा आप लोगों को, वहाँ से फोर्टिफिकेशन हुआ था। ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 1760 को बैटल ऑफ वंडीवॉश हुई। वंडीवॉश इंडिया में ही है, बाहर नहीं है, पहली बात। बैटल ऑफ वंडीवॉश इंडिया में ही हुई है। और ये बैटल जब हुई, ये बैटल जब हुई तो उसमें French was completely defeated by the Britishers. इसमें पूरा कंप्लीट फ्रेंच आपका हार गया, इसमें आपका कंप्लीट फ्रेंच हार जाता है। ठीक है, ये याद रहेगा, फ्रेंच आपका कंप्लीटली इस बैटल में हार जाता है। और यही बोला जाता है कि अब फ्रेंच की पावर थर्ड Carnatic War से पूरी तरीके से ख़त्म हो गई। ठीक, और ब्रिटिशर्स यहाँ कैप्चर कर लेते हैं French settlements in India, Pondicherry, Mahe और कराईकाल। देखो चंदरनगर तो कर ही लिया था, पौंडीचेरी इनका सबसे बड़ा बेस था, वो कैप्चर कर लिया, माहे कर लिया, कराईकाल कर लिया। और क्या साइन हो गई भैया, ट्रीटियाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। Treaty of Paris was signed in Europe in 1763, most important.
ठीक है, treaty of Paris, battle of Wandiwash, ये इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं कि बैटल ऑफ वंडीवॉश कौन से वॉर में हुई थी, first Carnatic war, first Maratha war, first Mysore war, इस तरीके से हमसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अब हम आगे देखेंगे अगर, तो देखिए result of treaty of Paris. As per the treaty Chandranagar and Pondicherry return to France. इस ट्रीटी में बहुत खतरनाक बात बोली गई, सुनना जरा। As per the treaty Chandranagar and Pondicherry return to France but they were barred from fortifying them और हैविंग ट्रूप्स इन देम। सीधे बोल दिया गया कि भैया सिर्फ यहाँ पे आप ट्रेडिंग करोगे, only trading and nothing else, no बंदूकबाजी, नो फोर्टिफिकेशन, कुछ नहीं, सिर्फ ट्रेडिंग करनी है आपको। यहाँ तक आपको समझ में आया? ठीक, आई होप आपको तीनों वॉर अच्छे से समझ में आ गए होंगे, first war, second war and third war. ठीक, और इससे रिलेटेड अगर battle of Plassey and Buxar की जो वीडियोस हैं वो मैंने अपलोड पहले ही कर दी हैं, आप देखिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिलेंगी। ठीक है, ओके, थैंक यू क्लास।